हाई एवरिवन कैसे आप सब आज इस वीडियो के अंदर में आपको इस्टाग्राम डिलेट अकाउंट को वापिस कैसे ओपन कर सकते हो उसके बारे में पूरा डिटेल में आपको बाताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो के स्टाइट करते हैं बिना टाइम वेस्ट के अगर सेने पर नए होते हैं चैनल को सबस्क्राइब परो वीडियो लाइक करो ताकि ज़्यादा सी ज़्यादा ये वीडियो आगे लोगों तक पहुंच सके इसके लिए आपको अपने इस्ट्चाग्राम अप्लेकसिन को ओपन करना याँ पर देख सो तो आपको अपना यूजरनेंव डालना शो अगर आपको पूराने अकाउंट का यूजरनेंव याद है तबिह आप अपने अकाउंट को खोल सकते हो जैसे कि यहाँ पर देख से जो मैंने आपर 4 लगा थे मेरा यहाँ पर username आज सुका है तो मैं आपर इस username पर कलिक करता हूँ username पर कलिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर dismiss बता रहा है यानि मैंने इस account को delete कर दिया है लेकिन अभी एक मैना नहीं हुआ है तो मैं इस account को वापिस open कर सकता हूँ तो इसके लिए यहाँ पर आपको password की ज़रूरत होगी अगर आपको password याद नहीं है तो कोई बात नहीं आप यहाँ पर get help login पर click कर सकते हो लेकिन मुझे यहाँ पर password याद है तो password याद है तो आपको यहाँ पर अपना password एंटर करना है password एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको login पर click करना है login पर click करने के बाद यहाँ पर कुछ loading लेगा loading लेने के बाद आप यहां पर देख सकते हो जो मेरा account हुआ यहां पर 1 November को delete होगा आपको keep account पर click करना है keep account पर जिसी आप click करोगे तो यहां पर कुछ loading लेगा loading लेने के बाद यहां पर आपका जो account हुआ यहां पर खुलकर open हो जाएगा मैं पर आपको पूरा step by step बता OWगा तो यहां पर आपको note now पर कलिक करना है और यहां पर आपको अपनी profile पर कलिक करने के बाद यहां पर देख सुकते हो notification आ रहा है तो इसको आपको turn on करने के बाद यहां पर लेट हुआ था अकाउंट है वह यहाँ पर वापिस कुलकर ओपन हो चुका है तो इस तरह से आप अपने इस्टागराम अकाउंट को वापिस ला सकते हो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा और वीडियो अच्छा लगा तो याँ चैनल को सब्सक्राइब करो मिलते इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक देए गुड़ बाई